नमस्कार दोस्तों, मैं सोम प्रकाश साहू आपका उड़ान IAS academy के ई लर्निंग प्लेटफॉर्म में आपका स्वागत करता हूँ। देखिए, पुराने क्वेश्चन जैसे हमने चर्चा किए थे, छत्तीसगढ़ के इतिहास हो गया, ज्योग्राफी हो गया, वैसे ही आज भी हम छत्तीसगढ़ के कुछ जनजाति हो गए, कुछ हमारे कल्चर हो गए, उससे संबंधित प्रश्नों पर आज चर्चा करेंगे भाई। जैसे कि ये पुराने एग्जाम में आप देखे होंगे कि अलग अलग कल्चर से रिलेटेड हो गया, जनजाति से संबंधित हो गए प्रश्न कई बार पूछे गए हैं, वैसे ही कुछ प्रश्नों को लेकर मैं आया हूँ। चलिए देखते हैं इसमें हमारे प्रमुख प्रश्न कौन कौन से हैं। देखिए आइए बढ़ते हैं। पहला क्वेश्चन है हमारा, जनसंपर्क विभाग की मासिक पत्रिका का नाम है। अब ये एग्जाम में पहले भी आ चुका है। इसकी अगर बात करें जनसंपर्क के द्वारा कौन सी पत्रिका जो है जारी की जाती है, जो मासिक पत्रिका है भाई, ठीक है, मासिक पत्रिका इसमें से जो है तो हमारा क्या है भाई, जनमन पत्रिका जो है इसमें प्रति महीने प्रति महीने ये जारी किया जाता है, ठीक है। ये तो आपका सरल क्वेश्चन था। आगे देखते हैं अगला क्वेश्चन। आगे देखिए, निम्न कथन को सुमेलित कीजिए, इसमें से कौन-कौन जो है, एक तरफ आपके दिए हैं प्रमुख कलाकार हैं, एक तरफ आप देखेंगे तो कौन-कौन से क्षेत्र से संबंधित है प्रमुख व्यक्ति जो है, ये देखते हैं भाई। तो इसमें आप देखेंगे भाई पहला कथन दिख रहा है भाई, ठीक है। देखिए पूनाराम निषाद की अगर बात करेंगे, पहले व्यक्ति पूनाराम निषाद किससे संबंधित व्यक्तित्व है भाई? पूनाराम निषाद अगर बात करेंगे तो लोक कला से संबंधित व्यक्ति है। लोक कला में भी किससे, ये पंडवानी, ठीक है, पंडवानी के अंतर्गत जो है ये वेदमती शैली से, ठीक है, वेदमती शैली के कलाकार है जो है पूनाराम निषाद जो है। दूसरे व्यक्ति श्यामलाल चतुर्वेदी की अगर बात करेंगे तो श्यामलाल चतुर्वेदी आप देखेंगे ये साहित्य, इनके बहुत सारी रचनाएं आपको देखने मिलेंगी। अरुण शर्मा की अगर बात करेंगे तो ये क्या है भैया आपका, अरुण शर्मा एक पुरातत्वविद है, पुरातत्वविद है, इनके द्वारा जो है सॉरी इन्हें जो है अरुण शर्मा को क्या मिला था भाई, इन्हें पद्मश्री भी प्राप्त हुआ है 2017 के आसपास में लगभग, ठीक। अगला देखिए फुलबासन बाई यादव। फुलबासन बाई क्या है भाई, सामाजिक सामाजिक सेवा जो है, सामाजिक कार्यकर्ता के रूप में इन्होंने जानते हैं भाई। तो इसके आधार पर अगर देखें हम तो हमारा सही उत्तर कौन सा हो जाएगा भाई, एक अगर बी है तो एक हमारा एक बी यहाँ पर भी दिख रहा है, दो जगह है, ठीक है। सेकंड नंबर जो है आप देखेंगे सेकंड नंबर में ए, तो हमारा ये वाला ऑप्शन हमारा सही होगा, इसका सही उत्तर क्या होगा, बी होगा। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखिए, गुरु घासीदास के कितने प्रमुख सिद्धांत है भाई, गुरु घासीदास जी के टोटल सिद्धांत कितने हैं? तो गुरु घासीदास जी के अगर देखेंगे तो उनके ज्यादातर देखें सिद्धांत हो या मान्यताएं हो या शिक्षाएं हो, वो सारे के सारे आपको क्या देखने मिलेंगे, सात सिद्धांत सात शिक्षाएं, ठीक है, सात उनके अंतर्गत चिन्ह भी आते हैं उनके प्रमुख जो है, तो सात सिद्धांत है प्रमुख जो है गुरु घासीदास जी के। आगे बढ़ते हैं, आगे देखिए घनश्याम सिंह गुप्त का संबंध किस संस्था से है? देखिए ये हमारे क्या है, अलग-अलग संस्थाएं हैं, अलग-अलग संस्थाएं हैं, इनके अंतर्गत जो घनश्याम सिंह गुप्त है जो दुर्ग के व्यक्ति हैं, इनका संबंध कौन से समाज से था? इसके अंतर्गत देखेंगे तो इनका संबंध अगर देखें तो आर्य समाज से इनका संबंध अभी, ठीक है। आर्य समाज जो आपका 1875 में आपका आर्य समाज बना है, ठीक है, स्वामी दयानंद सरस्वती के द्वारा ये स्थापित किया गया है, इसी आर्य समाज से संबंधित थे घनश्याम सिंह गुप्त जो है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखिए। ठीक, सतमहला पुरातात्विक स्थल के संबंध में असत्य कथन का चयन कीजिए। क्या पूछा जा रहा है भाई? असत्य कथन का चयन कीजिए। इसके अंतर्गत असत्य कथन देखेंगे, पहला है यह सरगुजा जिले में स्थित है क्या? तो सबसे पहले आपका ये सतमहला जो पुरातत्व स्थल है ये आपका क्या है, सरगुजा जिले में बिल्कुल स्थित है, तो ये तो हमारा सही है। इतिहास में इसे सोमवंशीय कलचुरी राजाओं के द्वारा जो है संरक्षण प्राप्त हुआ था, तो ये भी हमारा कथन सही है। ठीक है, दोनों कथन कैसा भाई सही है, इसे दोनों ने संरक्षण प्रदान किए थे। यहाँ मुख्य मंदिर वैष्णव धर्म से संबंधित है, तो यहाँ पर ये जो है गलत है भाई, ये वैष्णव न होकर किससे था संबंधित, शैव धर्म से संबंधित स्थल है। ठीक है, सतमहला मंदिर सप्त प्रांगण स्थल है यहाँ पर, इसलिए इसका नाम ही सतमहला है भाई। आगे देखिए, आगे मंदिर प्रांगण में जो है सतभुजाकार कुआँ और सूर्य मंदिर भी स्थित है, तो ये हमारा सही है। ठीक, तो हमारा क्या पूछा गया है, असत्य कथन। असत्य कथन में हमारा हो जाएगा ये, ये वैष्णव न होकर क्या है, शैव मंदिर है, मुख्य रूप से ये शैव मंदिर है। चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे देखिए, बिलासपुर जिले में स्थित मंदिरों पर विचार करें। बिलासपुर जिले में कौन-कौन से इनमें से दिए हुए मंदिर आपका स्थित है, ये बताना है भाई। तो महामाया मंदिर की अगर बात करेंगे तो महामाया मंदिर सभी जानते हैं, महामाया मंदिर आपके रतनपुर के अंतर्गत देखने को मिलेंगे, ये तो मंदिर है ही बिलासपुर के। ठीक है, पातलेश्वर मंदिर हो गया, डिडनेश्वरी देवी मंदिर हो गया, कीचक सूर्य मंदिर हो गया, धूर्जटी मंदिर, ये भी सारे के सारे आपको कहाँ पर देखने मिलेंगे, ये भी है बिलासपुर के अंतर्गत। कहाँ पर है तो मल्हार के अंतर्गत हमें देखने को मिलता है भाई। ठीक है, मल्हार जो बिलासपुर के अंतर्गत जगह है, तो सारे के सारे मंदिर क्या है बिलासपुर जिले के अंतर्गत है। किसी जगह को पूछते तो हमारा अलग अलग हो जाए, यहाँ पर पूछा क्या गया है बिलासपुर जिले में स्थित है, तो सभी के सभी मंदिर उपयुक्त हमारा सभी क्या हो जाएंगे, आंसर हो जाएंगे, सभी मंदिर बिलासपुर जिले में स्थित है। ठीक है, चलिए आगे देखिए, अगला क्वेश्चन है, आरंग के विषय में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। आरंग जो जगह है रायपुर जिले में स्थित आरंग है, इसके संबंध में हमें कुछ कथन दिए हुए हैं, उस पर विचार करना है कि क्या-क्या इसमें सही है या गलत है उसके बारे में। ठीक है, अब इसमें देखिए, अगर देखिए पहला, इसे मंदिरों को नगर कहा जाता है, तो ये बिल्कुल सही है भाई, इसे आरंग को क्या कहते हैं, मंदिरों का नगर कहते हैं। ठीक है, यहाँ राजा मोरध्वज की नगरी के रूप, रूप में जाना जाता है या प्रसिद्ध है उस रूप में, तो ये भी सही है भाई, मोरध्वज की नगरी के रूप में भी जाना जाता है आरंग जो जगह है इसके। यहाँ स्थित प्रमुख मंदिरों में से भानदेव मंदिर, कंठी देव मंदिर, बागदेव मंदिर प्रमुख है। तो इसके अंतर्गत भानदेव मंदिर तो है और आपका बागदेव मंदिर भी है, लेकिन ये कंठी देउल मंदिर यहाँ ना होकर कहाँ पर है, रतनपुर में है ये।
कहाँ पर है ये? रतनपुर के अंतर्गत हमें देखने को मिलता है भाई। तो इसमें से पूरा कथन तो सही नहीं हो गया क्योंकि कंठी देवल मंदिर दे दिया इसलिए, ठीक है। यह निकट, इसके निकट आरंग के निकट में हमारा जो है ग्राम रीवा प्रसिद्ध पुरातात्विक से यहाँ प्राचीन साक्ष्य मिले, कई सारे सिक्के मूर्ति वाला प्राप्त हुए भाई यहाँ से। तो ये हमारा कथन सही। तो एक ही कथन क्या है? गलत है। पूछा क्या गया भाई इसमें? असत्य कथन कौन सा है? असत्य कथन का चयन कीजिए। तो हमारा क्या कोई एक जो कथन से ऑप्शन के हिसाब से हमारा क्या जाएगा भाई? कोई एक कथन असत्य है भाई, ठीक है। कथन दिया नहीं है कि वन टू थ्री अलग अलग है करके, इसमें कोई भी एक कथन हमारा असत्य है करके। तो बिल्कुल भाई हमारा कोई भी एक कथन कैसा है? असत्य है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखिए। अगला, सूची वन को सूची टू से सुमेलित कीजिए। एक तरफ आपका जिला दे दिया है और एक तरफ प्रमुख मंदिर दिए हुए हैं, तो सूची वन और सूची टू को मिलाना है कि कौन सा मंदिर कौन से जिले में स्थित है भाई। देखिए यहाँ नकटा मंदिर की अगर बात करेंगे तो नकटा मंदिर कहाँ पर स्थित है भाई? तो जांजगीर के अंतर्गत ही ये स्थित है नकटा मंदिर। जाजल्ल देव के द्वारा यह जाजल्ल देव प्रथम के द्वारा इस मंदिर का निर्माण करवाया गया था, नकटा मंदिर का, ठीक है भाई। जाजल्ल देव प्रथम के समय ये मंदिर बना है, ठीक। उसके ऊपरी हिस्से नहीं है, इस कारण से इसे क्या कहते हैं? नकटा मंदिर कहते हैं, जो जांजगीर के अंतर्गत है। दूसरा मंदिर की अगर बात करेंगे, कलेश्वर नाथ शिव मंदिर कहाँ पर है? कलेश्वर नाथ शिव मंदिर की अगर बात करेंगे तो पीथमपुर जो जगह है, पीथमपुर आपका ये भी जांजगीर चांपा के अंतर्गत स्थित जगह है पीथमपुर, वहीं पर कलेश्वर महादेव का मंदिर देखने मिलता है, ठीक है। अगला है आपका गंधेश्वर मंदिर। गंधेश्वर मंदिर आप देखेंगे सिरपुर के अंतर्गत गंधेश्वर महादेव का मंदिर है। और एक आपका है लक्ष्मणेश्वर महादेव का मंदिर। लक्ष्मणेश्वर मंदिर आपको मिलेंगे कहाँ पर? खरौद पर। महादेव तो लक्ष्मणेश्वर मंदिर जो है खरौद में स्थित है। तो इस आधार पर हमारा सही उत्तर क्या होगा भाई? फर्स्ट का ए, तो फर्स्ट का ए यहाँ दो जगह आपको देखने मिलेंगे। सेकंड का आपका डी है, सेकंड का डी आपका एक ही जगह है, तो हमारा सही उत्तर क्या हो जाएगा? डी हो जाएगा ये, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखिए। अगला, सवनाही चित्रांकन का संबंध किस त्योहार से है? अब सवनाही अंकन बनाया जाता है तो कौन से त्योहार में बनाया जाता है भाई? जो सवनाही अंकन देखेंगे तो इस प्रकार का आपका जो है सवनाही अंकन देखने को मिलता है। ये प्रेत चित्रकारी जो किससे बनती है भाई? गोबर से बनाई जाती है, गोबर से घरों के दीवार में ये बनाई जाती है, प्रेत चित्रकारी बनाई जाती है। ये, ये चित्रकारी कब बनाई जाती है सबको पता होगा भाई, हरेली। जब भी हरेली आप देखेंगे, हरेली के समय जो है ये चित्रकारी सभी घरों में पहले तो दिखते थे, अब अभी कम दिखते हैं। तो सवनाही चित्रकारी कब की जाती है? तो हरेली के समय की जाती है, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं, अगला क्वेश्चन है, ठीक है, सूची वन सूची टू को सुमेलित कीजिए। एक तरफ हमें दे दिया है जगह का नाम है, कौन कौन से प्रमुख जगह है और कौन कौन से जिले में स्थित है। जगह और जिले अगर बात करेंगे, सबसे पहले पचराही। पचराही की अगर बात करेंगे, पचराही आपका एक पुरातात्विक स्थल है हाफ नदी के किनारे। जो हाफ नदी कहाँ पर प्रवाहित होती है तो भाई आपका कबीरधाम जिले के अंतर्गत। तो पचराही जो है कबीरधाम जिले के अंतर्गत। एक मंदिर है चिटमिटिन माता का मंदिर। चिटमिटिन माता का मंदिर ये देखने मिलेंगे सुकमा के अंतर्गत हमें देखने मिलते हैं।
चिटमिटिन माता का मंदिर। गढ़ धनोरा की अगर बात करें, गढ़ धनोरा हमारे प्राचीन, ठीक है, प्राचीन स्थल है, ये भी गढ़ धनोरा जो हमें पाषाणकालीन स्थल है। पाषाणकालीन यहाँ पर भी साक्ष्य मिले हैं भाई, जो कोंडागांव ज़िले के अंतर्गत है। और मड़िया खोल आपका जगह है, राजनांदगांव में जगह है ये मड़िया खोल जो है, ठीक है। तो हमारा इसके आधार पर सही उत्तर क्या हो जाएगा भाई, वन का हो जाएगा, वन का डी, तो तीन जगह डी दिख रहा है यहाँ पर। टू का हो जाएगा हमारा सी, टू का सी एक ही जगह देखने मिल रहे हैं, तो ये हमारा हो जाएगा सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखिए। सूची वन सूची टू को फिर से सुमेलित कीजिए। कौन कौन से जो है, एक तरफ जलप्रपात के नाम है और कौन कौन से जिले में ये स्थित है भाई, जलप्रपात और जिले का नाम हमें बताना है। देखिए मयूरा जलप्रपात, गुप्तेश्वर जलप्रपात, चर्रेमर्रे जलप्रपात और बोंगतुंग जलप्रपात। तो मयूरा जलप्रपात की अगर बात करेंगे, इसे मयूरा जलप्रपात को ही, ठीक है, तामड़ा घूमर कहते हैं, तामड़ा घूमर जलप्रपात कहते हैं। और मयूरा जलप्रपात आपका कहां पर स्थित है, बस्तर के अंतर्गत। जिस घाटी में स्थित है उस घाटी को कहते हैं विंता घाटी, विंता घाटी। विंता घाटी के अंतर्गत ये आपको मयूरा जलप्रपात या तामड़ा जलप्रपात देखने को मिलेंगे। इस क्षेत्र में जो है आदिवासी भाषा के अंतर्गत मयूरा को ही क्या कहते हैं, तामड़ा कहते हैं, ठीक। अगला है आपका गुप्तेश्वर जलप्रपात। गुप्तेश्वर जलप्रपात की अगर बात करेंगे तो ये आपको देखने मिलेंगे सुकमा के अंतर्गत। सुकमा में जो सबरी नदी है, ठीक है, सुकमा के अंतर्गत जो सबरी नदी, इसी में है गुप्तेश्वर जलप्रपात जो है। चर्रे मर्रे जलप्रपात की बात करें तो चर्रे मर्रे जलप्रपात आपको कहां पर देखने मिलेंगे, कांकेर के अंतर्गत जो है जोगी करके नदी है, ठीक है, वहीं पर आपको चर्रे मर्रे जलप्रपात देखने मिलेंगे, ठीक। अगला आपका है वोंगतुंग जलप्रपात। वोंगतुंग जलप्रपात की बात करें तो ये आपका है बीजापुर जिले में स्थित है। इसके आधार पर हमारा सही उत्तर हो जाएगा भाई फर्स्ट का सी है, फर्स्ट सी तीन जगह दिखा है, टू का हमारा ए है, टू का ए दो जगह दिख रहा है, थर्ड का हमारा क्या है डी है, थर्ड का डी यहाँ पर देखने में, तो सही उत्तर हो जाएगा डी, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। शिल्प कला जो है शैल वर्ग का छत्तीसगढ़ का स्थानीय स्थानीय नाम क्या है भाई, जो शिल्प कला जो है ये छत्तीसगढ़ में किस नाम से जाना जाता है। इसमें अगर देखें क्या गोदना शिल्प है या कौड़ी शिल्प, आप देखेंगे तो कौड़ी जो रहता है किस टाइप का डिजाइन रहता है इसका, सीप के जैसा डिजाइन रहता है भाई कौड़ी, तो इसे हम क्या कहते हैं, कौड़ी कला कहते हैं या कौड़ी शिल्प कहते हैं छत्तीसगढ़ के अंतर्गत जो है, ठीक है। चलिए आगे देखिए, छत्तीसगढ़ की बारी जाति का संबंध किस हस्तशिल्प से संबंधित है। जो बारी जाति जो है किस लिए जानी जाती है, बारी जाति की अगर बात करें मुख्य रूप से ये दोना पत्तल निर्माण के लिए इसे जाना जाता है। दोना पत्तल निर्माण के लिए बारी जाति को हम जानते हैं। आगे देखिए, धनकुल वाद्य यंत्र में किसका प्रयोग होता है या किस किस चीज का प्रयोग होता है। जो धनकुल वाद्य यंत्र जनजाति वाद्य यंत्र है इसे किस किस चीजों के साथ बजाया जाता है, तो आप देखेंगे तो धनकुल में एक होता है धनुष, बड़ा सा आपको देखने मिलेंगे धनुष देखने में, धनुष के नीचे में बड़ी सी हंडी रखी होती है, ठीक है, और तीसरा जो है साइड में क्या रहता है, सूपा रखा जाता है। तो इन तीनों को मिलाकर क्या बनता है भाई, आपका धनकुल वाद्य यंत्र बनता है। तो हमारा सही उत्तर हो जाएगा ए, धनु, हंडी और सूपा, इन तीनों से जो है ये वाद्य यंत्र बनता है, धनकुल वाद्य यंत्र जो है। अगला देखिए, गंगा दशहरा पर्व कब मनाया जाता है? जो गंगा दशहरा पर्व है या गंगा दशमी जिसको बोला जाता है, ये कब मनाया जाता है? ठीक है भाई, गंगा दशहरा मुख्य रूप से मनाया जाता है जेठ के माह में जो है, कब मनाते हैं हम लोग? जेठ के माह में ये मनाया जाता है गंगा दशहरा जो है। ठीक है, जेठ के माह के अंतर्गत जो है, जो शुक्ल पक्ष है, इसी के शुक्ल पक्ष का जो दसवां दिन जो होता है, दसवीं जिसको कहते हैं हम, शुक्ल पक्ष के जो दसवीं में जो है ये मनाया जाता है आपका गंगा दशहरा, या इसी को कहते हैं गंगा दशमी। मुख्य रूप से छत्तीसगढ़ का त्यौहार नहीं है। अब गंगा दशहरा पर्व में क्या मनाया जाता है भाई? इस दिन ये माने जाते हैं कि गंगा जो देवी है, गंगा स्वर्ग से उतरकर धरती में आती है, इसी कारण से हम पर्व मनाते हैं गंगा दशहरा या गंगा दशमी जो है। मुख्यतः यह उत्तर प्रदेश वाले एरिया में ज़्यादा है। अब उत्तर प्रदेश में जो है देखेंगे तो हमारा उत्तर प्रदेश की सीमा कहाँ से लगता है भाई? छत्तीसगढ़ के उत्तरी सीमा से। तो उत्तर से जो लगे होने के कारण उत्तर छत्तीसगढ़ के अंतर्गत ज़्यादातर ये पर्व मनाया जाता है अधिकतर। तो ठीक है, ज्येष्ठ शुक्ल पक्ष के दशमी के दिन ये गंगा दशहरा पर्व मनाया जाता है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं इसमें। आगे देखिए, बाबू छोटेलाल श्रीवास्तव के संबंध में निम्न निम्नांकित में से सत्य कथनों पर विचार कीजिए। कौन कौन से कथन इसमें जो है बाबू छोटेलाल श्रीवास्तव के बारे में बताया गया है भाई। अब पहला कथन देखिए, बाबू छोटेलाल श्रीवास्तव कहाँ के? धमतरी के स्वतंत्रता सेनानी है एक। ठीक है, तो पहला है 1921 में इन्होंने धमतरी में राष्ट्रीय विद्यालय की स्थापना की। बिल्कुल सही है भाई ये, जब आपका असहयोग आंदोलन चल रहे थे तो असहयोग आंदोलन के समय अपने घर पर ही क्या स्थापित किए थे? राष्ट्रीय विद्यालय की स्थापना किए थे धमतरी। 1922 के अंतर्गत जो 1922 में सिहावा जंगल सत्याग्रह में शामिल हुए थे, तो सिहावा जंगल सत्याग्रह के अंतर्गत भी नेतृत्व किए गए थे भाई इनके द्वारा। थर्ड है 1925 में धमतरी में संस्कृत पाठशाला की स्थापना की। इसके बाद इन्होंने संस्कृत पाठशाला के भी स्थापित किए थे। कब? 1925 में बाबू छोटेलाल श्रीवास्तव के द्वारा। अगला कथन है आपका 1930 में रुद्री नवा गांव जंगल सत्याग्रह का नेतृत्व किया। तो ये भी 1930 में हमारा जब सविनय अवज्ञा आंदोलन चल रहा था उस समय जो रुद्री नवा गांव के जंगल सत्याग्रह उसमें भी इनका योगदान प्रमुख था। इसके अलावा 1937 में धमतरी नगर पालिका के अध्यक्ष के रूप में भी निर्वाचित हुए। तो जितने भी कथन दिए हैं पांचों के पांचों कथन कैसा है, ये सत्य है। तो बाबू छोटेलाल श्रीवास्तव के माने सभी के सभी कथन क्या होंगे भाई? उपयुक्त सभी कथन सत्य होंगे, सारे कथन इसके सत्य हैं। आगे देखते हैं, ठीक, निम्नलिखित कथन पर विचार कीजिए। अब भाई कुछ कथन दिए हैं और उसमें जो है किसकी पहचान करना है भाई, आपको सत्य कथन की पहचान करना है। तो देखिए पहला है नवाखाई पर्व, जो नवाखाई या नवाखानी जो पर्व है भाद्र माह में मनाया जाता है क्या? तो ये बिल्कुल सही है, नवाखाई जो पर्व जो है भाद्र माह में मनाया जाता है। ठीक है, दूसरा, इस अवसर पर ग्राम ग्राम की देवी देवताओं व कुल देवी को नया धान चढ़ाया जाता है। तो नवाखाई जब भी मनाया जाता है तो क्या भाई कुल देवी देवताओं को क्या किया जाता है, इसमें नया धान चढ़ाया जाता है, उसके बाद ही हम उपभोग करते हैं, उसके बाद ही हम खाते हैं भाई। ठीक है, अगला, इस पर्व को मुख्यतः गोंड जनजाति के द्वारा जो मनाया जाता है, अन्य सभी लोग भी मनाते हैं लेकिन मुख्य रूप से हम जनजाति पर्व में देखेंगे तो गोंड जनजाति के द्वारा यह मनाया जाता है। तो सत्य कथन की अगर बात करेंगे तो आपका तीनों कथन क्या होगा भाई, सत्य होंगे। एक दो तीन तीनों कथन क्या होंगे, सत्य होंगे। आगे देखिए अगला क्वेश्चन, धनकुल पर्व किस जनजाति के द्वारा मनाया जाता है? धनकुल पर्व जो है मुख्य रूप से कौन सी जनजाति मनाती है भाई? धनकुल पर्व अगर देखेंगे, धनकुल पर्व मनाया जाता है हल्बा जनजाति के द्वारा ये पर्व मनाया जाता है मुख्य रूप से। ठीक है, आगे देखिए अगला क्वेश्चन, भीमा जतरा पर्व किनके द्वारा मनाया जाता है? अब एक पर्व है आपका भीमा जतरा, मुख्यतः ये दक्षिण छत्तीसगढ़ के अंतर्गत मनाया जाता है भीमा जतरा। और दक्षिण छत्तीसगढ़ में आप देखेंगे सुकमा के अंतर्गत आपका जनजाति दोरला जनजाति, तो दोरला जनजाति के द्वारा ही ये पर्व मनाया जाता है भीमा जतरा। अब एग्जाम में आया हुआ है कि भीमा जतरा पर्व कौन से माह में मनाया जाता है। माह की अगर बात करेंगे तो ये तो मनाया जाता है चैत्र माह में। ठीक है, चैत्र माह में मनाया जाता है, लेकिन ऐसा कोई ऑप्शन नहीं दिया। असिस्टेंट डायरेक्टर जो एग्रीकल्चर का पेपर हुआ था उसके अंतर्गत ये क्वेश्चन है, लेकिन ये ऑप्शन था ही नहीं। लेकिन सही उत्तर हमारा क्या होगा भाई, ये चैत्र माह में ये पर्व मनाया जाता है भीमा जतरा पर्व जो है। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, अगला है दमनच नृत्य किस जनजाति के द्वारा किया जाता है? नृत्य है दमनच, ये नृत्य कौन सी जनजाति करती है भाई? दमनच नृत्य जनरली ये विवाह के अवसर पर किया जाता है। किस अवसर पर करते हैं तो विवाह के अवसर पर किया जाता है। भय उत्पादक बहुत तीव्र गति से होने वाले जो है ये नृत्य होता है जो भाई मुख्य रूप से इसमें पुरुष भाग लेते हैं। ठीक, तो ये नृत्य किया जाता है पहाड़ी कोरवा के द्वारा दमनच नृत्य किया जाता है। पहाड़ी कोरवा जनजाति के द्वारा ये दमनच नृत्य किया जाता है। आगे देखिए, घोटुल पाटा के बारे में सत्य कथन पर विचार करना है। सत्य कथन का यहाँ पर चयन करना है भाई, याद रखिए सत्य कथन। घोटुल पाटा क्या है? सबसे पहले जो घोटुल पाटा एक गीत है। घोटुल पाटा क्या है भाई? गीत है। इस गीत अगर देखेंगे घोटुल पाटा एक मृत्यु संस्कार गीत है। कैसा गीत है? तो ये मृत्यु संस्कार, ठीक है, मृत्यु संस्कार गीत आपको देखने को मिलेंगे।
ठीक है, घोटुल पाटा एक मृत्यु संस्कार गीत है। जनरली इस गीत के अंतर्गत जो है मृत्यु के बाद जीवन कैसी होती है, उसकी रहस्यात्मकता कैसे कैसे जीवन होता है उसके ऊपर गाया जाता है, जिसमें राजा जुलांग साय की गाथा होती है। राजा जुलोंग साय, जुलांग साय या जुलोंग साय, ठीक भाई, राजा जुलोंग साय, इनकी गाथा का गायन किया जाता है। ठीक है, अब इस इस गीत का गायन मुख्यतः जो जाति, जिस जनजाति में ये प्रचलित है उसका नाम है मुड़िया जनजाति के अंतर्गत। कहाँ पर प्रचलित है? तो मुड़िया जनजाति में प्रसिद्ध है। तो पहला कथन देखिए, इसमें राजा जुलोंग साय की गाथा का गायन किया जाता था, बिल्कुल सही जवाब भाई। घोटुल पाटा के अंतर्गत राजा जुलोंग साय का जो ही गाथा का गायन किया जाता है। ठीक है, इसे हलबा जनजाति के द्वारा गाया जाता है क्या? नहीं, ये हलबा जनजाति के द्वारा नहीं गाया जाता। किसके द्वारा? मुड़िया जनजाति के द्वारा गाया जाता है। तो हमारा कथन सही नहीं है। यह मृत्यु संस्कार गीत है, तो पहले ही बता दिया ये क्या है, मृत्यु संस्कार आपका गीत है, मृत्यु के समय ये गीत गाया जाता है। तो कौन सा हो जाएगा भाई हमारा? ठीक है, एक और तीन, तो हमारा सही उत्तर हो जाएगा बी, एक और तीन यहाँ सत्य कथन होंगे। चलिए आगे देखिए, अगला क्वेश्चन है हमारा, अगला लिंगोपाटा नृत्य किस जनजाति के द्वारा किया जाता है? लिंगोपाटा जो नृत्य किया जाता है किनके द्वारा किया जाता है? जनरली लिंगोपाटा आप देखेंगे ये क्या है हमारा नृत्य है। एक है आपका लिंगोपेन, लिंगोपेन, तो लिंगोपेन क्या है भाई? लिंगोपेन देवता की बात होती है, लिंगोपेन देवता जो घोटुल के देवता के रूप में इसकी पूजा करते हैं। घोटुल, अब घोटुल क्या हो गया है? गोटुल हो चुका है आजकल भाई। अब गवर्नमेंट ने क्या कहा, इसे गोटुल कहा जाएगा, घोटुल के बजाय इसे गोटुल जो है। ठीक, तो लिंगोपेन कहाँ के देवता है? तो ये घोटुल के देवता है। लिंगोपेन मुख्य रूप से देवता के रूप में घोटुल के अंतर्गत, तो किनका होता है भाई? मुड़िया जनजाति का ये देवता होता है। ठीक है, पूछा क्या गया है? लिंगोपाटा नृत्य, तो लिंगोपाटा नृत्य जो है किनके द्वारा किया जाता है? प्रधान जनजाति के द्वारा ये किया जाता है। लिंगोपाटा जो है नृत्य जो है प्रधान जनजाति के द्वारा किया जाता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं इसमें। अगला है आपका निम्नलिखित को सुमेलित कीजिए। सुमेलित करना है, एक तरफ नृत्य है दूसरी तरफ जनजाति, कि कौन सा नृत्य कौन सी जनजाति के द्वारा किया जाता है। तो सबसे पहले आपका परघौनी नृत्य। परघौनी नृत्य देखेंगे तो परघौनी नृत्य किनके द्वारा किया जाता है? बैगा जनजाति के द्वारा। किस समय किया जाता है भाई? विवाह के समय, ये सबको पता होगा, विवाह के समय परघौनी नृत्य किया जाता है जो बैगा जनजाति। मुख्य विशेषता क्या है भाई, इस समय जब नृत्य किया जाता है परघौनी नृत्य, तो इसमें बैगा जनजाति के द्वारा जो है क्या परघाते समय क्या बनाया जाता है इसमें, जो आपका खटिया, ठीक है, खटिया, सूपा, बाहरी, ठीक है, खटिया, सूपा, बाहरी को मिलाकर हाथी की संरचना बनाते हैं। प्रतीकात्मक रूप से क्या बनाते हैं भाई? हाथी की संरचना बनाते हैं और उसमें होने वाले समधी को बैठाकर नचाया जाता है इस परघौनी नृत्य के अंतर्गत। दूसरा नृत्य है आपका गौर नृत्य। गौर नृत्य की अगर बात करेंगे तो ये नृत्य किया जाता है मुड़िया जनजाति के द्वारा। मुड़िया जनजाति जो कौन सी मुड़िया? दंडामी, सॉरी माड़िया जनजाति के द्वारा किया जाता है। दंडामी, दंडामी माड़िया, इनके द्वारा यह गौर नृत्य किया जाता है, जिसमें ठीक है जंगली जो जंगली आपका भैंस है या बाइसन हार्न, उनका सींग लगाकर किया जाता है और इसे ही इस नृत्य को वेरियर एल्विन के द्वारा विश्व का सबसे सुंदरतम नृत्य कहा गया है। तो माड़िया जनजाति के द्वारा किया जाता है। अगला आपका है हुलकी पाटा। हुलकी पाटा किसी भी अवसर पर किया जाने वाले नृत्य है, ये किया जाता है मुड़िया जनजाति के द्वारा। ठीक है, अगला आपका है ढांढल नृत्य। ढांढल नृत्य किया जाता है कोरकू जनजाति के द्वारा। और लास्ट आपका परब नृत्य किया जाता है धुरवा परजा, धुरवा हो या परजा, तो परब नृत्य धुरवा। इसके आधार पर आंसर अगर देखें तो हमारा सही उत्तर क्या आ जाएगा भाई? ए का हमारा टू, तो ए का टू दो जगह दिख रहा है आपको, ठीक है। बी का हमारा थ्री है तो बी का थ्री भी दो जगह है। सी का अगर बात करेंगे तो सी हमारा क्या है? फाइव है, सी का फाइव यहाँ, तो सही उत्तर क्या हो जाएगा हमारा डी। ठीक है, धन्यवाद। इतने ही क्वेश्चन थे हमारे पास, अगले वीडियो में आते हैं नेक्स्ट सेशन लेकर जाए। धन्यवाद।